नमस्कार, मैं महिमा सिंह और आप देख रहे हैं Prabhat Khabar डिजिटल। इस bulletin में आपको बताएंगे देश और झारखंड Bihar से 5 बड़ी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं headlines के साथ। पीएम मोदी ने युवाओं के बीच बांटे 51,000 नियुक्ति पत्र। वहीदा रहमान को मिलेगा Dada Saheb Phalke life time achievement. Bharat ने एशियन गेम्स में 41 साल बाद घुड़सवारी में जीता गोल्ड। वहीं झारखंड में कर्मा विसर्जन के दौरान 5 बच्चों की डूबने से मौत। और बेबी देवी ने विधानसभा सदस्य के तौर पर ली शपथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोजगार मेले का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उद्घाटन किया। उसके बाद उन्होंने सरकारी विभागों और संगठनों में नए भर्ती हुए कर्मचारियों को लगभग 51,000 नियुक्ति पत्र वितरित किए। इस मौके पर उन्होंने कहा कि आज जिन अभ्यर्थियों को सरकारी सेवा के नियुक्ति पत्र मिले हैं उन सभी को बधाई। आप सभी ने कड़े परिश्रम के बाद ये सफलता हासिल की है। आपका चयन लाखों अभ्यर्थियों के बीच से किया गया है। और दिग्गज अभिनेत्री वहीदा रहमान को इस साल Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार के लिए चुना गया है। ये खबर जानकर उनके फैंस काफी खुश हो जाएंगे। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि मुझे ये घोषणा करते हुए बेहद खुशी और सम्मान महसूस हो रहा है कि वहीदा रहमान जी को भारतीय सिनेमा में उनके शानदार योगदान के लिए इस साल प्रतिष्ठित Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। वहीदा रहमान ने अपने बॉलीवुड करियर की शुरुआत गुरुदत्त की प्रोडक्शन CID से की थी। इसके बाद उन्होंने कागज के फूल, साहेब बीवी और गुलाम, गाइड, काला बाजार, रूप की रानी चोरों का राजा, राम और श्याम, आदमी, तीसरी कसम और खामोशी जैसी कई फिल्में में काम किया था। और भारत ने एशियन गेम्स 2023 में मंगलवार को तीसरा गोल्ड अपने नाम किया। घुड़सवारी टीम ने 41 साल बाद इस खेल में गोल्ड दिलाया है। बता दें कि भारत की ओर से सुदीप्ति हजेला, दिव्याकृति सिंह, हृदय छेदा और अनुष अग्रवाल की चौकड़ी ने कमाल किया और गोल्ड मेडल अपने नाम किया। 1982 एशियन गेम्स के बाद पहली बार घुड़सवारी में भारत को मेडल मिला है। एशियन गेम्स में अब तक भारत को 14 मेडल मिल चुके हैं। इसमें 3 गोल्ड है, इसके अलावा 4 सिल्वर और 7 ब्रॉन्ज मेडल शामिल है। और प्रकृति पर्व कर्मा के बाद डाली विसर्जन के दौरान झारखंड में 2 बड़ी घटनाएं हुई हैं। पहली घटना हजारीबाग की है, जहां विसर्जन के दौरान 3 बच्चियों की नदी में डूबने से मौत हो गई। वहीं दूसरी घटना धनबाद की है, वहां भी कर्मा डाली विसर्जन के दौरान 2 बच्चों की डूबने से मौत हो गई। दोनों घटनाओं में 5 बच्चों की मौत हुई है। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। वहीं पूरे इलाके में शोक की लहर है। बता दें कि इस साल कर्मा पूजा के दौरान झारखंड में लगातार घटनाएं हो रही हैं। और डुमरी उपचुनाव में जीत के बाद बेबी देवी को आज यानी मंगलवार को विधानसभा सदस्य के रूप में विधानसभा अध्यक्ष ने पद और गोपनीयता की शपथ दिलाई। इस दौरान बेबी देवी फिर भावुक दिखी, उनकी आंखों में आंसू थे। जैसे ही बेबी देवी ने शपथ ली, शपथ लेते के साथ पूरा विधानसभा परिसर जगन्नाथ महतो अमर रहे और बेबी देवी जिंदाबाद के नारे से गूंजने लगा। इस दौरान बेबी देवी ने कहा कि टाइगर के अधूरे सपनों को पूरा करेंगी।
prabhatkhabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।